कनहिया के बाल लेलाओं में सबसे नटखट लेला माखन चोरी की है उसी पर ये भजन सूरदास जी ने लिखा है कनहिया आज पड़ोस की घरों में माखन चोरी करने जाते थे और गोप्या शेकायक करने आती थी मा यशोदा के पास यशोदा तुमारे बेटे ने हमारे घर में बहुत उपद्रव किया है बहुत नुकसान कर दिया तो यशोदा घुसे में कनहिया को बुलाती और उनसे कहती कि कनहिया ये सब क्या करके आये हो तो कनहिया मुस्क्रा कर कहते मा इनकी बाते मत सुनना ये सब जुट बोल रहे हैं लेकिन आज कनहिया ने अपने ही घर में माखन की चोरी की तो बजने के लिए यशोदों को क्या प्यारे तर्क देते हैं इस भजन में हम सुनते हैं आप सबको जन्मास्टमी की बहुत बहुत शुक्रा मैं मैं नहीं माखन खायो कहत सुनत में आकर काह जूठा दोश लगायो रिमया मुरी मैं नहीं माखन खायो यमुना के तट पर ग्वाल बन संग चार सहर में खेला गईया चरावत बन सी बजावत हुई सांज की बेला भूक लगी तो दाड़त दाड़त सीधा घर में आयो रिमया मुरी मैं नहीं माखन खायो कहत सुलत में आकर काहे जूठा दोश लगायो रिमया मुरी मैं नहीं माखन खायो आक हुई तो खायो जयो घ्क हुई झाल कूरे खायो कहां हुई खायो क्वे टोणत टूख सलय को कहां हुई झाल